वेल्कम शेंड्स ओन में टूटर चैनल आज से अपन सुरुवात करने वाले हैं प्रशनावली 3.4 की अब प्रशनावली 3.4 में केवल और केवल एक ही काम अपने को करना है अपने को आव्यू दीवी आएगी मेट्रिक्स अपने को दीवी आएगी उसका इनवर्स फाइंड आ करना है अरे वितकरम ग्यात करना यदि विद्यमान हो तो यदि उसका इस्तित्व है तो इनवर्स निकल सके तो निकालना है नहीं निकलने तो नहीं निकालना है अब वो कैसे पता चलेगा वो अपने को सोल करने पर ही पता चलेगा बाकि डारेक्ट मेथड भी अपन पढ़ इन्वर्स निकालना शिखेंगे अरे बाई मेट्रिक्स का जो मेट्रिक्स है उसका इन्वर्स निकालना वहां भी शिखेंगे वहां अलग मेथड है यहां अपने पास में आव्यू का जो वितकरम निकालना है वो किसे निकालना प्रारंबिक रूपांत्रण से मलब आव्यू क कि इन्वर्स निकालने में दिक्कत आएगी जैसे जैसे आप क्यूशन आगे करते रहोगे जैसे जैसे प्रेक्टिस हो जाएगी फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी शुरुआत में सभी को थोड़ा सा आठपटा लगता है तो एक बार देख लीजिए कि इसको सोल कैसे करते हैं और इसका जो प्रारंबिक रूपांतरन जो है ये है क्या प्रारंबिक रूपांतरन का मतलब क्या है कि कैसे सोल करना है तो देखो यदि मैं क्या करूँ देखो पहला क्यूशन लेता हूँ इन्वर्स निकालना है यदि मैं इसको ए माल लेता हूँ यदि इस आव्यू को मैं आपने मन्से क्या माल लिया अब इस A का मेरेको क्या पुछा है इस A इनवर्स मेरेको पुछा है क्या जो Avue A है यदि आप इसका इनवर्स निकालते हो तो इनवर्स निकालोगे तो भी कोई Avue आएगी तो वो Avue ग्याद करो A का inverse ग्याद करो तो ये मेरे को ग्याद करना है के से ग्याद करूँगा तो उसके लिए आपको एक चीज और बता दूँ कि यदि आप A को A inverse से गुना करोगे तो हमेशा आपको क्या मिलेगा भई I मिलेगा अरे ये भी कोई आवियो है ये भी कोई आवियो है तो गुना करने पर क्या मिलेगा आपको आई मिलेगा ये आपको याद रखना है ठीक है बाकी सिद्ध भी अपने करेंगे आगे दी आप सिद्ध करना चाओँ तो सिद्ध भी कर सकते हो अभी बताऊँगा वे थोड़े देर में इसका मिнутьल्ब ज्या और जैसे आप करते हो तो आप इस तरीके से क्या करते हो जिसे मानलों की 5 बटा 2 है तो 5 बटा 2 का व्यूतकरम आप कितना बोला करते हो जो मल्टिपलिकेटीव जो इनवर्स होता है और जो अपने पास गुणातमन परतिलों होता है वो कितना होता है अरे 5 बटा 2 का विद्करम किता होता है आपको पता है 2 बटा 5 होता है अरे कितना होता है बई 2 बटा 5 होता है तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाता है बई 5 से 5 गया 2 से 2 गया तो कितना मिल गया बई 1 मिल गया 5 बटा 2 का विद्करम किता था बई 2 बटा 5 इनको गुणा करने पर एक, एसे ही यहाँ पर अपने पास ए आव्यू है, तो एक के इन्वर से गुणा करोगे, तो आपको एक नहीं, क्या मिलेगा, आई मिलेगा, अरे क्योंकि आव्यू को आव्यू से गुणा करने पर आव्यू ही आती है, कौन सी आव्यू आएगी, इक क्या होत करते थे उसके बाद प्रतिलों गयाद करते थे इन वर्स गयाद करते थे कैसे pretty कोई संक्रिया लगाते थे कोई भी शंक्रिया थी ए और बी ao called why 392 की जो संक्रिया है कि इन तोनों को गुणा कर लो तो ए श्टार भी हो गया पहली पषटावलम्या कर वाय direct अना यह दिन नहीं भी पड़ी तो कोई बात नहीं, इसको मैं डारेक्ट समझा दूँगा, लेकिन जिन्हों ने पड़र किये वो एक बार अच्छे से समझ लीजिए कि एसा क्यों करते है, इसका मैं कारण बताऊंगा यहां पर अपन क्या किया करते थे, तो यहां देखो, एक जाएं, तो इस E को में क्या बोलूँगा, तत्सम कवियों बोलूँगा, तो यहां क्या बोलता था भई मैं, तो इसका मतलब क्या हो गया, A star E का मतलब, इन दोनों को गुना करो, A को किसे गुना करो भई, E से, E को E से गुना करोगे, तो क्या आएगा भई, E ही आएगा, अ आव्यू में क्या होता है कि यदि आप किसी भी आव्यू को अरे कोई भी आव्यू है उसको किस से गुणा करूँ कि वापस वही आव्यू आजए जैसे मालू यही है 1-1-2-3 यदि मैं आपको बताओ इसको किस से गुणा करूँ क्यों से गुणा करूं की वापस कि यहाँ आ जाए वापस ही आ जाए के एक मान मान निकालばाइक अब क कैसे निकालोगे तो उसके लिए आपको तरीका पता है क्या करोगे भई पहली पंग्ती पहला इस्तम तो a-c पहली पंग्ती दूसरा इस्तम तो क्या आएगा भई b plus d सोरी किता हो जाएगा भई b minus d इसको इसे गुना करोगे तो b minus d यहां दूसरी पंगती पहला इस्तम तो किता हैगा भै 2a प्लस 3c इसको इसे गुना करोगे तो किता मिल जाएगा भै 2b फ्लस 3d इधर कितना है भै तो इधर आपको मिलेगा एक माइनस सुरी एक माइनस एक दो तीन अब तुलना कर लीजिए इसके बराबर ये रख देना इसके बराबर ये रख देना तो आपको यहां से किसका मान मिल जाएगा और एक तो पहला समीकन एक दूसरा समीकन यहां से जब इनको सोल करोगे तो आपको एका और सी का मान मिल जाएगा अरे बड़े यास से मिle जाएगा अरे जयसे आप लिखोगे माइस जी बराबरेक दो गठाने से क्या होगा चटका या यहां किता मिल गया मेरे को माइनस 5 ही, इधर किता मिल गया 0, तो C का मान किता आ गया 0, अरे माइनस इधर बे दो तो यह हो गया, C का मान आ गया 0, तो ऐसे यह आप A का मान जब निकालोगे, तो A का मान आपको 1 मिल जाएगा, अरे तो C का मान आया है, वो किसी भी समयकर में दिखेगा एक बी का मान किता दिखेगा जीरो 시 का मान कितना है यह एक इसका मतलब इस यह करता हूं तो आपको हमेशा क्या मिलेगा तो आपको हमेशा वापस वही आव्यू मिलेगी, देख लो चाहिए, इसको मैंने आई से गुना किया, तो वापस यही मिल गई, नहीं समझ मैं आया, तो आपको सीधा सा क्या करना है, याद ही रखना है, क्या याद रखना है, तो मैं आपको बता देता हूँ, क्या याद रखना है, तो मैं आप बस वही आव्यू अपनी आ जाती है यह आपको याद रखना है यहां काम आएगा क्यों सोल करने में बड़े काम की चीज है इसी से अपने व्युत्रम निकालना सीखेंगे तो याद कर लीजिए कि A को यदि अव्यू भी बोल दिया करते हैं इसी को अपना identity matrix बोलते हैं इसी को अपना unit matrix भी अपने को मिल जाती है इसलिए जो I है वह क्या है ततसमक आव्यू है तो इतना आपको याद आ गया होगा उसके बाद अपन क्या करते हैं अर यहां से तो अपन क्या रात्काने के लिए मैंने क्या बताया था यह तो आपने निकाले लिया तो परतिरोम के लिए मैंने आपको बताया था कि एक संक्रिया किसे करूं कि वापस क्या आ जाए भई एही आ जाए सुरी क्या आ जाए यह आ जाए एक संक्रिय किसे करूँ कि यहां कोई आविव है तो इस पी को में क्या बोल देता हूं तो इस पी को में क्या बोल दूँगा परतिरों बोल दूँगा वितकरम बोल दूँगा यही अपना क्या होगा वितकरम यहीं से अपने को समझना है अब यहां कोई आविव है तो ए गुणा में P, अरे A स्टार B का मतलब क्या था उना करना है, तो A स्टार P का मतलब क्या हो गया, A P हो गया उना करना है, बराबर में क्या है भई E, अब E अपने को पता चल गया, E का मतलब क्या है एक, अरे E क्या था, ये तो था E का मान, तो तत्समक है, तत्समका मान मेरको क्या मिल गया है यहाँ पर आई तो यदि A की संक्रिया किसी से मैं करवाँ और A की संक्रिया किसी से करवाने पर अरे A की संक्रिया किसी दूसरी आवियू से करवाने पर यदि A आई आजाए तो मैं इस P को क्या बोलूँगा इस A का inverse बोलूँगा, लेकिन यहां मैं किसको कामें लूँगा, भई, B कामें लूँगा अरे मालूमें B कामें ले लता हूँ तो देखो A की संक्रिया किसी से करवाने पर य से आई आ जाये तो मैं क्या बोलूँगा, इस B को क्या बोलूँगा इस A का inverse बोलूँगा इस B के जगे में A inverse भी लिख सकता हूँ इसका मलब याद रखना कि A को A inverse से गुणा करने पर हमेंशा क्या आता है आई आता है इतना आपको क्या करना याद रखना है या फिर A सा याद रखिए कि कोई भी दो आवियों को गुणा करने पर इस आई आ रहा है इसका मतलब ये जो आवियों है वो इसका क्या है? inverse है अरे जो B है वो A का inverse है और जो A है वो B का inverse है याद रखिएगा हाना? हमेशा आपको ऐसा मिल ही जाएगा कि जो B है वो A का inverse आपको मिल जाएगा तो क्या करना है? देखो मैं तरीका बता देता हूँ अब इसको soul कैसे करना क्यूशन को? इस क्यूशन का तरीका बताता हूँ यदि ये समझी में आया तो कोई बात नहीं है जादा अपना इतना दिमाख लगाने की आउशिक्ता नहीं अब जो बता रहूँ वो तो उनके लिए है जिनको region चाहिए होता है कि ऐसा काम अपने क्यों किया तो मैंने कारण बता दिया है कि मैं ऐसा क्यों करूँगा तो आपको देखो मैं सबसे पहला सबसे पहले स्टेप क्या अभी सबसे पहले स्टेप यही है कि एक को आई से गुना करने पर आपको पता है क्या आता है यही आता है अरदी एक को आई से गुना करोगे तो अब इससे होगा क्या अब कैसे भी करके मेरे को ये लाना है कि A को B से गुणा करने पर दिया आपको पता है क्या आजाए I कोई भी द्वाविय को गुणा करने पर I आजाए तो मैं क्या बोलूँगा इस B को क्या बोलूँगा A का inverse बोलूँगा तो कहने का बराबर में आपको बरस I बनाना है अर्य बराबर में जो A है इस A को कैसे भी करके I बना लेना इस A को कैसे भी करके I I का मतलब 1001 बना लेना अब कैसे बनाओंगा तो वो देखो मैं एक काम करता हूँ, यह A तो ऐसा का ऐसा रहने दो आई लिख ले तो मैं, आई आई आपको पता है क्या होता है, 1001 बराबर में A, A आपको पता है, यह A किता है, 1-1, 2-3 मैंने क्या किया है, इस वाले A को तो ऐसा का ऐसा रखा है इस वाले एको तो ऐसा का ऐसा रखा है आई का मान मैंने रख दिया एक जीरो जीरो एक और एक का मान भी रख दिया मैंने ठीकर इस वाले एको ऐसा का ऐसा रखना है अब मैं कैसे भी करके क्या करूँगा मैंने क्या बोला भी कि इसको कैसे भी करके क्या बनाओ एक जीरो जीरो एक बनाने का प्रियास करो कि कोई भी जो पंक्ति लो या कोई भी एक इस्तंब लो और उनसे सोल करके अरे उनमें संक्रिया लगा करके एक जीरो जीरो एक बनाना है अब देखो क्या क्या कर सकता हूँ या तो अपने को सब काम पंक्तियों में करना है या सारा काम इस्तंबों में करना है अब वो कैसे मैं पंक्तियों से start करता हूं कि सारा काम पंक्तियों में करूँगा या तो दो पंक्तियों को जोडूँगा या दो पंक्तियों से कर दिया, रो से कर दिया, तो सारा काम अपन ड्रो में ही करेंगे, और यदि तुमने इस्तम से स्टार्ट कर दिया, तो सारा काम अपन किसे करेंगे, इस्तम से ही करेंगे, अब कैसे, देखो सब कुछ साप कर दिया, अब मैं कैसे भी करके, यहां क्या बनाना चा बनावा है मतलब इस एक काम तो पहले से ऊचुका है इस एक काम तो पहले से ऊचुका है कि एक तो अपने पास में है अब क्या करो यहां क्या बना सकते हो जीरो बना सकते हो क्या यहां जीरो के से बना सकते हो तो वह सोचो तो मैं सोचता हूं कि क्यो ना में इसका क्या कर यहां बनाने का रहो जीरो बणा सकता है क्या तो मैं दिमाग में आया कि क्यों ना आरबन कर लो अर और इसका मैं डबल कर लूँ तो डबल करूँगा तो यहां किता आजाएगा दो मैं क्या कर रहा हूँ आरवन का क्या कर रहा हूँ डबल तो आरवन का मैंने डबल कर लिया अब क्या करूँ डबल करके इसमें से गठा लो और इसका डबल किया तो यहां दो गया अब इसमें से गठा दोगे, दो में से दो गठाओगे तो 0 आजाएगा, यहां किता आजाएगा, 0 मैंने R1 का डबल किया, और गठा दूँगा, किस में से, R2 में से अरे थोड़े आगे से आगे देखते जिएगा, तब अच्छे से इसको क्या आएगा, यह आपके गठा दिया, मनलब चेंज किस में कर रहा हूं, अरे गठारा किस में से एगो, आरटो में इसका मतलब, चेंज करना है, तो मैंने इधर चेंज किया, तो इधर भी मेरे को क्या करना पढ़ेगा, change करना पढ़ेगा, तबी ये बराबर होगी, और तबी ये क्या होगी, बराबर होगी, क्यों, देखो मैं ऐसा कर सकता हूँ, कोई भी दॉआवियो है, ऐसा काम क्यों कर रहा हूँ, वो भी बतायता हूँ, कोई भी दॉआवियो है, माल लों कि 1, 2, 5, 7, 1, 2, 5, 7, यह बराबर है कि लिए बिलगें अब इदी में क्या करूं कि इस में इस में से घठा दू और यह तो इस कुना गया याओ इसने कहता हो इसा भी तो कर सकता हो न कि इस पंतीका हए तीन बशुम इन है कि युक्ताइन घया नहीं में पिlichtना रहा ने हीए इसका तो द्या अएधर कर दिया तो करूंगा इतर भी करूंगा कि इसका तो इन गुना किया ता इसको तो मैं क्या कर elemen शिए प्रक्रब करके किसमा जोडगा हुआ हुआ भी नीचे वाले में जोड़ घून तो तीन इसमें जोरदो किता हो गया बैए साथ, तीन से उना करूँ दो ती आच्छे, जोरदो बैए किता हो गया ग्यारा, इसमें कोई चेंज नहीं किया, बराबर है कि नहीं, मैं बना कुछ भी ऐसा अपन काम कर सकते हैं, मैं ऐसा भी कर सकता हूं, कि दोनों तरफ किसका मा लगा सकते हैं, लेकिन करेंगे किसमें, दोनों तरफ, इतना ध्यारा रखना, जो करना है, वो काम दोनों तरफ करना है, इसनी एक तरफ किया, एक तरफ नहीं किया, करेंगे तो दोनों तरफ ही करेंगे, तो अब देखो, मैंने पास मैं क्या है, मैंने किया क्या, आरवन, क्या किय dhpn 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 dhp 5 आ गया, कोई बात नहीं अब जो है वो लिख लीजे 1-1 इसमें कोई change किया नहीं अब जो काम मैंने इधर किया है वो काम इधर करूँगा अरे म olduğ john kia मैंने इधर भी करना मैंने को इधर किया तो इधर भी करूँगा तो मैं क्या करूँ इसका double एक ही आएगा अब देखो मेरे पास में क्या बन गया यह जीरो भी बन गया काम बन गया दो चीज तो हो अब एक काम और करना है मेरे को क्या करना यहां पर एक लाना है तो क्या मैं एसा कर सकता हूं क्या इसको पांच से भाग लगा दू क्या कर दो भई इसको किसे भाग लगा दू भई पांच से तो लगा देता हूं किसे भाग लगा रहूं पांच से भाग लगा रहूं तो क्या मिल देगा 5 तो यहां कितना आजएगा एक आजएगा बढ़ी आसानी से कर लेंगे देखो कैसे ए तो ही मैं क्या कर रहा हूँ तो वो देखी 1-1 मैंने क्या किया इसमें 5 का बाहा लगा इसमें तो कोई चेंज किया नहीं मैंने आटू में क्या change करहूँ 5 का बाँ लगा रहो तो माइनस 2 बटा 5 यहां कितना आ गया वह एक बटा 5 5 का बाँ लगा तो 0 5 का बाँ लगा तो 1 देखो कितना काम बन गया 1 आ गया 0 आ गया, 1 आ गया अब बस एक राज 0 आप बताओ यहां 0 कैसे बना सकते हो तो जैसे आप देखोगे तो आपको ऐसे लगेगा कि क्यों ना में इसमें ये जोड़ो और इसमें ये जोड़ोगे तो यहां किता बन जाएगा जीरो देखो इसमें ये जोड़ोगे तो पंक्तियों में कर रहा हूँ भई सारा काम किसमें चल रहा पंक्तियों में ऐसे नहीं आदा पंक्तियों में कर दो आदा इसा भी कर सकते हैं तो देखो आप जीरो बनाने के लिए इसा भी कर सकते हो इसमें यह जोड़ दो लेकिन वो गलत हो जाएगा जीरो तो बन जाएगा आपका देखो इसमें यह जोड़ द इसमें ये जोड़ दो, पहली पंक्ती में चेंज कर लो, क्या, पहली पंक्ती में दूसरी पंक्ती जोड़ लो, तो जोड़ देता हूं, तो करता हूं, देखो, जोड़ूँगा, तो कितना मिलेगा मेरेको, देखो, ए, जोड़ूँगा, इसमें ये जोड़ो, अरे पहली पं अरे चेजर तो कि oneself में कर रहा हूँ मैं 1 में कर रहा हूँ R ू तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा इसमें यह जोड़ोगे तो कितना आ ए इस में यह जोड़ोगे तो कितना आगया बहए 0 यहाँ 0 और यहाँ 5 अब देखो एक आव्यू A को, किसी दूसरी आव्यू से गुणा करने पर क्या आजाए, आई आजाए, तो इस दूसरी वाली आव्यू को अपन क्या बोलते हैं, इसका inverse बोलते हैं, मनलब यह जो B है, इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, एका inverse बोल सकता हूँ, कि यह जो है वो इसका inverse है, तो A का क्या है inverse है तो A से अपन A inverse क्या करते हैं निकालते हैं बाकिये दिया आपको check आना है कि अपने सही किया है या गलत किया है तो आप क्या कर लेना इस A inverse को किसे गुणा कर लेना A से गुणा कर लेना गुणा करने पर यदि 1001 आ जाएं तो इसका मतलब तो सही है, अन्यता अपने जो काम किया है, वो गलत किया है, तो उमीद है, थोड़ा बहुत आपके समझ में आया होगा, थोड़ा बहुत next question से और समझ में आ जाएगा, अब जरुणी अपने एक ही process करें, कई जगा दूसरा काम भी अपन कर सकते थे, मैं आपन person करते हैं, next question से आपको पता सल जाएगा, कि जरुणी पन एक ही तरीके से करें, कि जैसा मैं बता रहा हूँ, वेसा करो, आपके दिमाग में कोई दूसरा तरीका है, तो उससे भी आप कर सकते हो, जैसे कई हो कि दिमाग में आता, कि यहाँ पर मेरे कोई एक बनाना है, या फिर कोई इस तंबो से करना चाहता, तो इस तंबो से भी कर सकता था, मैं क्या कर सकता था, इस तंबो से करता, तो मैं यहाँ एक बन गया, यहाँ जीरो बना सकता था, जल्दी, कैसे, इसमें यह जोड़ देता, तो यहाँ जीरो बन जाता, जल्दी काम हो जाता, तो वो तो दूसा क्योशन कि अभी तो दूसा क्योशन इस तरफ के सदेर का तो मैं क्या मा लेत은। ऑपने मन से आउ मिन आपको पता तरीका क्या है सबसे पहले लिखना यहीए कि कि एक को आई गुणा करने पर A आता है, अब इसको कैसे भी करके आप क्या बनाना, अरे बराबर में जो सिंगल वाला है A है, इसको कैसे भी करके क्या बनाना है मैं बता चुका हूँ बार बार कि 1001 बनाना है, कैसे भी करके 1001 बना लीजिये, यदि बन गया तो अपना काम हो जाएगा क्या हो जाएगा देखो, पहले लिखो ये तो मैं ऐसा का इसा लिखता हूँ आई तो मैं पता ये 1001 ये क्या है ये ये रहा किसकी बात अपने कर रहे हैं ये तो अपना हो चुका है, बात कर रहे है क्या सोचो कोई भी एक चीज उठा लो आप तो कि मैं इसे सोचो कि यह एक बनाना मेरे को तो यह कैसे बनो तो दिख रहा मेरे को तुरंत क्या दिख रहा है कि इसमें से यह गठा दो आ गया देखो इसमें से यह गठा होगे इसमें से गठा होगे तो गठा हो कि ता गया यह ए रहा है, 20,000 तो बताओ किंगे हो गहिए? सब्सक्क्रास कर आटने निर्ण के सब्सक्राइब हरे Land, इसमें से एगठाओ गिता आगया बहिए जीरो एक इसमें से एगठाओ किता आगया एक इसमें से एगठाओ किता आगया बहिए जीरो एक एक सबस्क्राइब हो यह इसमें से एसमें से खठा रहा हूं इसमें से घठा रहा हूं इसमें से चाहे हैं बाई जा धू कितना आगे बैठ गया बॉद्द यह जहें अब बताऊ मेंने क्या बोला है r2 में से r1 गठा दिया चेंज किसमें होगा भई r2 में ही हुआ है बाकी r1 तो इसा कैसा रहेगा इसमें तो कोई change में ने किया नहीं ना बस काम खतम हो गया यहीं खतम हो गया इधर क्या बन गया अपना 1, 0, 0, 1 बन गया, तो मैं इसको क्या बोलूँगा, यह जो भी अपना आया है, उसको अपन A inverse बोलते हैं, तो बताओ अपना A inverse क्या हो गया, अरे एका विद्करम किता हो गया भई, 1-1-1 और 2 यह अपना क्या हो गया आंसर हो गया वितकरम हो गया है तो इस तरीके से आपको क्या करना है Solo करना है तो देखे Next Question तो देखे परसा नंबर 3 और 4 और बाकि की जो बाकि लेक्षर में उनको भी मेरे को करवाना तो ह rich कि आपको केवल और केवल क्या अंच करना पड़ेगा उनको देखना पड़ेगा सही या गलत है वाकी आंसर आपकी बुक एंदर है तो आपको वेसे पताँ जायेगा तो बात करताा हूं थोड़ी और प्रेटिस का लेते हैं परसन नमर तीन और परसन बर चार की तो यह माँ लिता हूं कि यह अब भी अपनी क्या है ए इसका में को इनवर्स निकालना है तो कैसे निकालना है तो मैं सबसे पहले काम क्या करूंगा भी एक को आई शे गुणा करने पर आता है सबसे पर तो यह लिखूंगा अरे मेरे को पता है कि चुकि ए आई बराबर क्या होता है यह होता है एक को आई से गुणा करने पर एह ही आता है अब बताओ क्या है इस एक को तो कुछ लिखना नहीं है यह यह तो ऐसे कैसा रहेगा आई बोलो क्या होता है एक जीरो जो आविए उसको कैसे बिगर के एक जीरो जीरो एक बनाना है तो बनाओ देखे मैं परियास करता हूं क्या करता हूं वही काम करूंगा जो मैंने पहले किया था मैं सोचता हूं कि यहां में एक बना सकता है तो वही काम कि इसका तो डबल कर लो और इसका डबल कर लो और इसमे मैंने किया था कि R1 का । और डबल और गठा दिया किस में से वई R2 में से मन तो चेंज किसे में हुआ वगई R2 में ही हुआ है निग्रों निगरा है और अग्रों का डबल करए हूँ जो भी आपको दिखाए दे रहा निग्री इनका double करूँगा और नीच्यवाले मेंसे गठालूँगा मतल weiß किस मेंसे R2 मेंसे गठालूँगा तो देखो, इसका double करोगे तो किता हो गया 2 इसमेंसे गठाऊ तो minus 2, इसका double किए 0 इसमेंसे गठाऊगे तो एक लिया यह क्या फरक पढ़ेगा इसके तो कोई फरक नहीं पड़ेगा इसका डबल करोगे तो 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 इ यहां पर जीरो बनाना है तो यहां जीरो कैसे बनाओगे वह देखो यहां जीरो बनाना है तो जीरो बनाने के लिए मैं क्या कर सकता हूं तो थोड़ा सा सोचिए ज्यादा नहीं थोड़ा सा सोचने से आपको पता सदेगा और द्याने पंक्तियों में कोई काम करना है जो करना वो पंक्तियों में करना है, मैं सारा काम पंक्तियों से ही करता हूँ, ठीक है आपको भी पंक्तियों से करना है, बाकि कई हो कि आदत स्तंबो से है, तो स्तंबो से भी कर सकते हैं कोई दिकत रहें, शुरुवात भी स्तंब से करने पड़ेगी और खतम भी कहाँ पर करना पड़ेगा इस तंबो से ही करना पड़ेगा तो देखिए मैं क्या करता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ अब क्या करूँ या 0 बन सकता है कैसे बन सकता है यह दि इसका 3 गुणा करूँ अर यह दि इसका 3 गुणा कर दू 3 गुना किया तो 3 3 में से 3 गठा दो, कित्ता आ जायेगा, 0 हो गया, काम खतम, मैं क्या कर रहा हूं, वैं कि R2 का कित्ता गुना कर लेता हूं 3 गुना, इस R2 का 3 गुना किया, और R1 में से, sorry, ठीक, सही है R1 में से गठा दिया और R2 का तो क्या किया 3 गुना और R1 में से गठा दिया मनदब चेंज किसमें हो रहा है भई R1 में हो रहा है मनदब चेंज किसमें हो रहा है R1 में तो R1 में चेंज हुआ तो लिख देता हूं भई R1 में चेंज होगा चेंज R1 में हो रहा है तो R2 तो ऐसा का ऐसा ही तो रहेगा इसमें थोड़े ना चेंज भुआ है इसको तो अपन गुणा कर रहे है माइनस 3 से और किस में से गठा रहा हूँ भई यह R1 में से तो देखो, पेरे तो क्या करोगी इसका 3 गुणा R2 का 3 गुणा तो इसका 3 गुणा करो भई, 3 गुणा किया तो माइनस 3 और इसमें से गठा रहा हूँ तो 1 में से माइनस 6 गठाओगे तो आपको किता मिल जाएगा भई, 7 मिल जाएगा अरे गुणा किया 3 से तो माइनस 6, इसको गठाना है किस में से R1 में से तो गठा लो तो 7 आ गया, इसे इसका 3 गुना करूँगा तो 3, इसमें से कटाओगे तो minus 3, 3 गुना करो, 3 गुना करो, कोई फरेकने पड़ेगा, 0 का तो 0, इसमें से कटाओगे तो कित आएगा 1, 3 गुना करो तो 3, 3 में से 3 गटाओगे तो 0, बन गया, 1, 0, 0, 1, यदि 1, 0, 0, 1 बन गया, त A inverse मिल जाएगा ठीक है तो person number 3 है complete हो गया है यदि फिर भी आपके दिक्कत हो तो एक बार क्या कर लीजिएगा repeat करके दुबारा देख लीजिएगा ताकि थोड़ा अशाँ वापस जहां पर आप अटकते हो वहाँ आपको पता तल जाए कि करना क्या है तो देखो बात अपने करें person number किसकी भई 4 की तो person number 4 कर लेते हैं इसमें भी तो inverse निकालना है तो निकालते हैं इसको मैं क्या बोल देता हूँ भई A बोल देता हूँ तो इसका inverse निकालना है तो मैं क्या करूँ भई A को I से गुणा करने पर A आता है आपको पता है सबसे पहला काम तो यही करना आई बगर ए मान रखोगे तो यह है आई का मान एक 0001 क्यों यह एक इता है यह अपने पास मैं किता आ गया मैं दो तीन पांच साथ अब आपको पता इसको कैसे विक रके क्या बनाना है एक जीरो जीरो एक बनाना है तो कोई भी एक चीज उठा लीजिए कोई भी एक चीज उठा लूँ क्या उठा लूँ मैं क्या बना सकता हूं मैं यहां पर एक बना सकता हूं क्या यहां यह बनाने में थोड़ी गड़ आएगी मैं यहां क्या बना लेता हूं थोड़ बन पार या एक नहीं बन पार है कैसे बनेगा बताओ या एक बना सकते हो क्या नहीं बन पारा मेरे को तो नहीं दिखाए दे रहा है एक नहीं दिखाए दे रहा तो फिर क्या करूं यहाँ जीरो बना सकता हूं क्या यहाँ जीरो बनाने में थोड़ी दिक्कत हो रही है से घठालू साथ में 6 तो यह किता प्रम यह बनाना आशान है तो पहले में मिए बना लेता हूँ अरे आपके दिमाग में और कुछ उते हूं और कुछ काम कर लीजिएगा ठीक है तुम्हे क्या कर रहा हूं मैं कर क्या रहा हूँ कि इसका double करता हूँ r1 का double करता हूँ और गठा लूँगा किस में से r2 में से change किस में हुआ r2 में हुआ change किस में हो रहा है r2 में हो रहा है तो कर लीजिए देखो r2 में change करोगे r2 में change करोगे तो r1 तो ऐसे ही रहेगा आरवन तो ऐसे रहेगा अब आप करो, आरवन का डबल और इसमें से माइनस तो इसका डबल किया तो दो इसमें से गठाओ तो किता गया बही माइनस तो इसका डबल किया तो 0, इसमें से गठाओ गया तो किता आएगा एक, इसका डबल दो का double किता हो गए वह 4 पांच में जो जो जाए एक टीन का double 6 7 में से 1 गठाओ 7 में 6 गठाओ किता आगया 1 तो यह 1 तो बनाना यह 1 तो अपना बन गया है अब आप सोचोर क्या बना सकता हो अब मैं यहां 1 बना सकता हूँ यहां 1 बनाना सरल हो गया अब देखो यह एक बन जाएगा जल्दी, कैसे, इस में से यह गठा दो, बन जाएगा, दो में से एक गया, कितना आ गया वही, एक आ गया, और यही मेरे को लाना था, तो कर लेता हूँ, क्या करता हूँ, तो कीजिए, क्या करूँगा, मैं यह कर रहा हूँ कि R1 में से, R2 चेंज कर लो, तो यह लो, R1 में चेंज कर रहा हूँ, तो R1 में चेंज कर रहा हूँ, तो R2 तो इसा कैसा रहेगा, तो इसको तो इसा कैसा चाप लीजी, अब मैं कर रहा हूँ, R1 में से, R2 गठा रहा हूँ, तो इसमें से गठाओ कितना आ गया, 3 आ गठाने पर, अरे आर और क्या कर सकता हूं और क्या कर सकते हैं बताओ मेरे को क्या बनाना है यहां पर मेरे को क्या बनाना बैज जीरो बनाना है और यहां पर भी जीरो बनाना बस दो चीज रहे गई है तो मैं यहां जीरो बना सकता हूं क्या बना सकते हैं कैसे बनाओगे जीरो तो आराम से बना सकत और इसका डबल करके इसमें से माइनस कर दो कि R2 का डबल करो R2 का डबल करो माइनस कर लो कि इसमें से R1 में से तो change किसमें हो गया R1 में यहाँ 0 बन जाएगा तो करता हूँ देख करके देखता हूँ देख कि R रहा है क्या तो मैं करता हूँ देखो क्या है भई A चेंज किस में हो रहा है भई चेंज किस में हो रहा है R1 में तो R1 में चेंज हो रहा है तो R1 तो A से के A से ठीक है R1 R1 में चेंज हो रहा है तो R2 तो A सा का A सा R2 तो A सा का A सा चेंज R1 में हो रहा है तो कर लो मैं क्या कर रहा हूँ इसका double इसका क्या कर रहा हूँ बई double कर रहा हूँ तो double करूँगा तो किता हो गया बई minus 4 इसमें से गठा होगे तो किता आ गया 7 आ गया इसका double करोगे किता आ गया बई 2 इसमें से गठा हो तो minus 3 हो गया अरे 2 आया minus 1 minus 2 किता हो जाएगा minus 3 तो एक कडबल आपको किता मिलेगा, दो में से दो गटाओ किता मिलेगा, 0 कोई बात नहीं, देखो मेरे को चाहिए क्या था, 1, 0 1, 0, नहीं आया, थोड़ा सा गडबड हो रहा है, ठीक है यहाँ 0 बन गया, लेकिन यहाँ 1 की जगए किता बन गया, माइनस 1 लेकिन मेरे को माइनस 1 थोड़ी का चाहिए, तो मैं क्या कर लेता हूँ, पहली पंक्ती को माइनस 1 से गुणा कर लेता हूँ, हट गया, देखो माइनस हट गया, मैं पहली पंक्ती को क्या करता हूँ, पहली पंक्ती में चेंज कर लेता हूँ, पहली पंक्ती को किसे गुना कर देता हूँ, माइनस से गुना कर देता हूँ पहली पंक्ति किसे गुना करता हूँ, माइनस से या यह से लिख दो कि माइनस एक से गुना कर रहा हूँ, किसको पहली पंक्ति को, तो हो गया चेंज पहली पंक्ति में अरे कर सकता हूँ ना तो देखो माइनस से गुणा किया मैंने इसको माइनस से गुणा किया तो किता हो गया माइनस साथ तीन माइनस से गुणा किया तो किता हो गया एक जीरो जीरो के कोई फरक नहीं पर था इसमें तो कोई चेंज किया नहीं न यह तो ऐसे कैसे बस थोड़ा में 2 देख़ नो तो इसमें से घठाओं गया जी रोबन जाएगा तो हो रहा है सोरी आनी यह क्या है एपने पास में तो आटो में चेंज हो रहा तो आरवन तो एसे कैसे रहेंगे अरवन से कैसे रहेंगे इसमें से घठालो बस इसमें से घठाओ गया तो यहां किता होगी तो किता हो यह मेरेको क्या मिल गया यह मर को ऑई मिल गया बन गया बनाना था तो बस यही हम आपना क्या है इंवर्स तो लिख दीजिएगा क्याक दीजिएगा कि A inverse बराबर कितना आ गया minus 7 3, 5 और minus 2 यह अपना क्या हो गया है इसका inverse हो गया है अरे बस इतना सा ही थो था बस थोड़ा सा अपने को सोचना पड़ेगा कि अपने क्या क्या करे कि अपना क्या हो जाए इधर अपना क्या बन जाए 1, 0, 0, 1 बन जाए और कर लेंगे next video lecture में बाकी इनकी practice जरूर कीजिएगा इसके जो उधारन है उनसे आप और practice कर सकते हो बाकी आगे के question भी निकालने का try करना उसके बाद कल की video lecture में लगबल लगबल जितने हो सकेंगे जो 2 गुणा 2 करम के हैं उनका सभी का inverse निकाल दूंगा जितना हो सकेगा तो मिलेंगे next video lecture में आज के लिए के वाल इतना ही